तो अभी आप देख रहे होंगे मैं दवा तैयार कर रहा हूं और देखो यहाँ पर दो पार्सल मैंने रेडी कर लिए हैं। दोस्तों ये जो आप दवा देख रहे हैं ये है दोस्तों एक्ने, पिंपल, जितने भी त्वचा संबंधी विकार होते हैं, जैसे फोड़े फुंसियाँ बहुत निकलते हैं, शरीर में दाने निकल आते हैं, खुजली होती है शरीर में, छोटे छोटे दाने निकल आते हैं। कुछ टीनेजर्स हैं जिनके चेहरे पर पिंपल्स, एक्ने निकल आते हैं, बहुत ज़्यादा पिंपल्स हो जाते हैं, चेहरा बहुत भद्दा लगता है, उनके लिए बहुत ही अच्छा रामबाण उपाय है। और कुछ आर्डर मुझे आते रहते हैं कि सर हमें ये समस्या है, क्योंकि जब देखते हैं लोग मेरे वीडियो तो देखते हैं वहाँ पर नंबर देख लेते हैं, तो जब नंबर देखते हैं तो, तो मुझे मैसेज करते हैं कि सर हमारे बहुत पिंपल हैं, एक्ने हैं, अपनी फ़ोटो भेज देते हैं और पूछते हैं कि सर इसकी दवा मिल जाएगी क्या। तो बिल्कुल मैं दवा तैयार करके देता हूं, बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही असरदार दवा है दोस्तों। कितनी भी भयंकर समस्या हो, त्वचा से संबंधित, स्किन से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या हो, उसमें नंबर वन है दोस्तों। इसमें मैं एक पाउडर देता हूं, ये आपको खाना खाने के पहले लेना होता है, आधा आधा चम्मच। जैसा अभी मैंने दो पार्सल देख लीजिए तैयार किए हैं, तो एक पाउडर दूंगा और इसके साथ दोस्तों मैं एक पीने के लिए दूंगा, वो खाना खाने के बाद आपको सिरप पीना है। अगर इतना पूरा कर लेते हैं, किसी भी प्रकार का चर्म रोग है जड़ से खत्म होगा दोस्तों। पहले तो एक महीने में ही जड़ से ठीक हो जाता है दोस्तों, लेकिन अगर बहुत लंबे समय से समस्या है तो दो महीने चला ले, हंड्रेड परसेंट छुटकारा मिल जाएगा। चेहरे के दाग धब्बे, एक्ने, पिंपल सब गायब हो जाएंगे। त्वचा संबंधित जितनी भी समस्या है, दाद, खाज, खुजली, इनमें बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों ये नुस्खा। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके फोड़े बार बार निकलते हैं, शरीर के किसी भी हिस्से पर फोड़े निकल आते हैं, बड़े बड़े दाने, रेड कलर के दाने निकल आते हैं, फिर वो पकते हैं, उनमें पस भरी होती है, मवाद भरी होती है, तो बहुत गंदे लगते हैं। कुछ लोगों के चेहरे बड़े खूबसूरत होते हैं, लेकिन इतने बड़े बड़े उनके पिंपल निकलते हैं, इतने बड़े बड़े दाने चेहरे पर निकलते हैं कि पूरी खूबसूरती बर्बाद कर देते हैं। तो वहां पर ये बहुत ही अच्छा काम करेगा दोस्तों। दोस्तों इसमें कई औषधियां मिलाई जाती हैं, ये सब, ये सब रॉ मटेरियल है जो मैंने चूर्ण तैयार किया है। तो इसमें औषधियां हैं, जड़ी बूटियां हैं और इसमें दो तीन औषधियां और अलग से मिलानी पड़ती है। तो जैसे मैं आपको दिखा दूं कि आप यहां पर देख रहे होंगे दोस्तों, इसमें ये औषधि पड़ती है और इसमें लिखा हुआ है त्वचा विकार, खुजली, फोड़ा, फुंसी, अन्य कुष्ठ रोग। मतलब ये वहां पर काम करती है, जो समस्या मैंने बताई उनके लिए ही है। तो ये भी मिलाना पड़ता है अलग से। वैसे इतना काफी है, लेकिन ये मिला देते हैं तो और भी जोरदार हो जाता है दोस्तों। तो ये मिलाते हैं हम त्वचा विकार, खुजली, फोड़ा फुंसी, अन्य कुष्ठ रोग। हमेशा योग्य चिकित्सक, योग्य वैद्य की देख रेख में ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। देखो यहाँ पर लिखा हुआ चिकित्सक की देख रेख में सेवन करें, खुद लेकर सेवन ना करें। दोस्तों ये है शोधित गंधक। जी हाँ दोस्तों, ये शोधित गंधक है, शुद्ध किया हुआ गंधक है और ये बहुत ही अच्छा होता है। जितने भी चर्म रोग होते हैं, त्वचा विकार होते हैं, स्किन से संबंधित समस्याएं होती हैं, वहां पर बहुत ही अच्छा काम करता है। नंबर वन का ब्लड प्यूरिफायर है दोस्तों, नंबर वन है दोस्तों। और इसके साथ दोस्तों एक हम मिला देते हैं, ये गिलोय सत्व इसमें मिला देते हैं दोस्तों। तो ज्यादातर क्या होता है, जो भी स्किन की प्रॉब्लम्स होती हैं ये कफ या पित्त की वजह से होती हैं, कफ और पित्त दोष के कारण ही होती हैं। या तो पित्त दूषित हो जाता है, खून, खून में मिल जाता है, या तो कफ, या तो दोनों, तभी ये समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो ये दोनों तीनों को कंट्रोल करता है। ये त्रिदोष नाशक होता है गिलोय सत्व। इसके लेने से आपका डाइजेशन भी मजबूत होगा, जो आपका पाचन तंत्र है वो भी मजबूत होगा, पेट अच्छे से साफ होगा, पेट एक बार में अच्छे से साफ होगा, बार बार आपको दस्त नहीं लगेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको बार बार टॉयलेट जाना पड़े, ये नहीं होगा। पेट एक बार में साफ होगा और बार बार दस्त नहीं जाने पड़ेंगे, भूख लगेगी, गैस की, कब्ज की, ये सारी समस्याएं आपको नहीं होंगी जब ये दवा आप इस्तेमाल करेंगे। तो निश्चिंत रहिए और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, कोई भी व्यक्ति इसको ले सकता है बिल्कुल। इसको लेने का तरीका है आधा आधा चम्मच, आधा आधा चम्मच आपको पानी से लेना है, खाना खाने के आधा घंटा पहले दिन में दो बार, आधे घंटे पहले दिन में दो बार पानी से ले लिया करें। और जो मैं पीने के लिए साथ में दूंगा वो आपको खाना खाने के दस मिनट बाद दो दो चम्मच पीना है। और दोस्तों रात में जो मैं दूंगा वो आधा चम्मच आपको लेना है, एक चम्मच शहद में मिक्स करके लेना है। वैसे ये ले लेंगे और पीने वाला ले लेंगे जो मैं पीने के लिए दूंगा एक सिरप, अगर इतना ले लेते हैं तो भी आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट जड़ से ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर वो रात वाला लेते हैं तो वो ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, वो शहद से लिया जाता है। तो दोस्तों अगर आप आर्डर करना चाहते हैं ये दवा, आपको ये समस्या है, तो आप नीचे दिए गए नंबर पर WhatsApp करिए, WhatsApp को ही वरीयता दिया करिए। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, मैं कहीं आता जाता हूं तो मेरे क्षेत्र में इस समय थोड़ा सा नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, जो सिम मैं यूज करता हूं तो कॉल नहीं लग पाती, तो WhatsApp हमेशा ऑन रहता है, मैं वाईफाई से कनेक्ट रखता हूं उसको, तो WhatsApp हमेशा ऑन रहता है। WhatsApp पे आप वीडियो का स्क्रीनशॉट भेज दीजिए करें, वीडियो प्ले करके वीडियो का स्क्रीनशॉट भेज दिया करें और नीचे दिए गए नंबर पर WhatsApp किया करें और उसके बाद आप बात कर सकते हैं। और आप अगर आर्डर करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल आर्डर कर सकते हैं, मैं आपको तैयार करके बना बनाया ये भेज दूंगा कोरियर के द्वारा, जो सिटी के हैं कोरियर के द्वारा, और जो गांव देहात के हैं वो स्पीड पोस्ट के द्वारा मैं भेज देता हूं। निश्चिंत रहिए, इस बात से हमेशा निश्चिंत रहिए, इस बात से हमेशा बेफिक्र रहा करिए कि पार्सल नहीं मिलेगा। आप Raju Gupta को फॉलो कर रहे हैं, Raju Gupta का चैनल देख रहे हैं, Raju Gupta को फॉलो कर रहे हैं, आपको 100% पार्सल मिलेगा। ये सब पार्सल ही रेडी करता हूं और जल्द से जल्द आप तक पार्सल पहुंचाने की मेरी कोशिश रहती है। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।